हेलो स्टूडेंट्स, यूपी बोर्ड ने जो फार्मूला तैयार किया है बच्चों के लिए, बच्चे उसे संतुष्ट नहीं दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि जो बच्चे जिनका क्लास टेंथ में परसेंटेज बहुत कम है, चलिए क्लास टेंथ में तो परसेंटेज मान सकते हैं अच्छा है, लेकिन उन बच्चों का क्या जिनका परसेंटेज क्लास इलेवेंथ में बहुत कम है, जिनका मार्क्स क्लास इलेवेंथ में बहुत कम है, वे बच्चे इस फार्मूले से संतुष्ट नहीं हैं। गवर्नमेंट क्या अपने इस फार्मूले को चेंज करेगी या फिर इसी फार्मूले से अपना नंबर दे करके बच्चों को promote कर देगी? मैं बता रहा हूं कि आज 19 तारीख यानी 19 June की यूपी बोर्ड की सबसे लेटेस्ट अपडेट इस पर क्या आई है मैं आपको दिखा रहा हूं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि बोर्ड ने बच्चों को इसके बारे में क्या कहा है वो भी मैं आपको पूरा इस वीडियो में बताऊँगा। तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मैं आपसे बार बार कहता हूँ वीडियो को शेयर कर दें जिससे कि हमारा भी मनोबल बना रहे, हम आपको लेटेस्ट अपडेट बना करके लाते रहें। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है, लिखा हुआ है कि यूपी बोर्ड का फार्मूला सीबीएसई बोर्ड के फार्मूले से एकदम अलग है। जैसा कि मैंने जो आपको कल वीडियो दिया था उसमें मैं बताया था कि यूपी बोर्ड का फार्मूला अलग है और सीबीएसई बोर्ड का फार्मूला एकदम बच्चों को promote करने के लिए अलग है, दोनों में कोई भी मैचिंग नहीं है। यूपी बोर्ड ने ज़्यादा वेटेज दस की बोर्ड परीक्षाओं के नंबर को दे दिया है, मतलब कि जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ से इस बार प्रमोट होंगे उस उनके जो क्लास टेंथ के नंबर हैं वे यदि जिसके ज़्यादा हैं तो क्लास ट्वेल्थ में ज़्यादा नंबर पाएंगे। जिन बच्चों का क्लास टेंथ में कम परसेंटेज है वे क्लास ट्वेल्थ में कम परसेंटेज पाएंगे। इस हिसाब से यूपी बोर्ड ने यह अपना फार्मूला तैयार किया हुआ है, जबकि सीबीएसई बोर्ड ने पूरा इसका उल्टा किया है। सीबीएसई बोर्ड बारहवीं के इंटरनल एग्जाम के नंबरों का वेटेज केवल दस प्रतिशत का दिया है। तो अब इसके बारे में क्या पूरा डिटेल के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, लेकिन आपको इसको मैं बार बार बोल रहा हूँ, वीडियो को शेयर करना न भूलें। वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें जिससे जितने भी बच्चे हैं आपके आपके दोस्त, उनके पास ये पूरा, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है कि बच्चे इस फार्मूले आने के बाद पूरे टेंशन में हो गए हैं। कोई भी बच्चा इससे संतुष्ट दिखाई नहीं दे रहा है यूपी बोर्ड का, और सीबीएसई बोर्ड के बच्चे भी इससे संतुष्ट नहीं है।
मैं आपको कल भी समझाया था और आज भी समझा दे रहा हूँ कि आपके जो नंबर्स आप परसेंटेज हैं कैसे मिलेंगे। तो यूपी बोर्ड ने टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ तीनों के परसेंटेज को ऐड करने के लिए बोला है। अब मार्क्स कैसे लेने हैं, तो टेंथ के जितने मार्क्स आपके हैं उसके पचास परसेंट, यही यूपी बोर्ड ने क्या किया, इसके बारे में क्या कहा जाए। यूपी बोर्ड ने क्लास टेंथ के मार्क्स के फिफ्टी परसेंट लिए हैं, मतलब जिन बच्चों का क्लास टेंथ में अधिक मार्क्स होगा उनका पचास परसेंट सीधे यहीं से जुड़ जाएगा। और ग्यारह के जो मार्क्स हैं उसके फोर्टी परसेंट लिए हैं, और ट्वेल्थ के जो प्री बोर्ड हुए हैं उसके टेन परसेंट लिए हैं।
अब बात ये है कि जो फार्मूला तैयार हुआ है फिफ्टी, फोर्टी और टेन का, इसमें सब तो सही है, लेकिन जो ये इलेवेंथ वाली प्रॉब्लम है बच्चों के पास, इलेवेंथ के जो बच्चे हैं वे बच्चे, मैं आपको बता दे रहा हूँ कि इलेवेंथ के जो बच्चे हैं, इन बच्चों का जो परसेंटेज पहले ही बहुत कम हुआ करता है। ये बच्चे बहुत कम पढ़ाई करते हैं इलेवेंथ में, ये सोचते हैं कि ट्वेल्थ में जाकर के पढ़ाई करेंगे, या फिर जो एग्ज़ाम देते हैं, कई बच्चे एग्ज़ाम भी छोड़ देते हैं, उनका परसेंटेज बहुत कम आता है। उस हिसाब से इन बच्चों का बहुत घाटा हो जाएगा, तो यही बच्चे ज़्यादा परेशान हैं। तो आप लोग ध्यान दीजिए। अब क्या करना है मैं आपको आगे बताता रहा हूँ। तो फिलहाल अभी आपने देखा कि टेंथ में ये जो आपके फार्मूले तैयार हुए हैं फिफ्टी, फोर्टी और टेन के, इस पर आपको राजी होना पड़ेगा, अब तक यही है। लेकिन अभी मैं आपको दिखा दूं कि इस पर अभी योगी सरकार का यानी योगी जी ने अपना लास्ट सहमति नहीं दिया है। सोमवार को इसको डिसीजन आने वाला है, तो आप लोग अभी निश्चिंत रहें, देखते हैं योगी जी क्या करते हैं। तो आप इस फार्मूले पर संतुष्ट हैं या फिर नहीं हैं, आप लोग मैसेज में हमको बता दिया करें। आगे मैं बता दूं कि जो बच्चे टेंथ के हैं, टेंथ के जो बच्चे हैं उनके लिए मैं कल बताया था कि जो नाइन्थ और टेंथ दो मार्क्स इनके लिए गए हैं, तो इसके रिजल्ट तैयार करने के लिए नौवीं के फाइनल एग्जाम के फिफ्टी परसेंट और टेंथ के जो भी प्री बोर्ड हुए हैं उसके फिफ्टी परसेंट नंबर लिए गए हैं। मतलब कि टेंथ नाइन्थ के लिए आपके फिफ्टी परसेंट और टेंथ के लिए आपके फिफ्टी परसेंट, इसका आपका फार्मूला तैयार किया गया है। आशा करते हैं कि कल भी आपको समझ में आया होगा और आप भी। भाई सीबीएसई बोर्ड का तो भाई आदि बात ही अलग है। मैं आपको बता दूं कि कई स्कूलों में तो इंटरनल एग्जाम हुए ही नहीं थे यूपी बोर्ड में, जैसा कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, ये बात सही भी है, तो नहीं हो पाया था, इसीलिए एक कहा गया है कि इंटरनल के क्लास जो ट्वेल्व के बच्चे हैं और जो Class 10 के बच्चे हैं उनके इंटरनल एग्जाम का परसेंटेज बहुत कम लिया गया है, टेन परसेंट, क्योंकि कई बच्चे आपके प्री बोर्ड दिए भी हैं, कई बच्चे प्री बोर्ड नहीं दिए हैं, तो इस हिसाब से उनका नंबर चढ़ जाएगा। तो यहाँ तक आपका मैंने सारा कुछ समझाने की कोशिश की है कि कैसे नंबर्स आपको मिलेंगे। तो अब आपको क्या करना है, यदि आप नंबर से संतुष्ट नहीं है तो आप मैसेज कीजिए, कमेंट में कमेंट कीजिए कि हम लोग इस जो फार्मूला है इससे संतुष्ट नहीं है, तो हम लोग देखते हैं आगे क्या करना है, सरकार इसके बारे में क्या विचार लेती है, इसके बारे में हम लोग देखा जाएगा। अभी योगी जी का इस पर फाइनल डिसीजन आना बाकी है, सोमवार को फाइनल डिसीजन आएगा। तब तक आप लोग संतुष्ट रहें और जो भी फार्मूला आया है इस पर अपने नंबर को काउंट करते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो भी अपडेट आता रहता है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।